हैपी निवेर आल अफ यू आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हाउ टू बी ए बेटर वर्जिन आफ यूरसल्फ मतलब 2021 में आप जो थे वह आप 2022 में बिल्कुल भी नहीं होंगे आप अपने में इंप्रूमेंट करोगे जिससे आप आपके लाइफ में ग्रो कर सकते है हर साल की तरह इस साल भी आप लोगों ने आपके निवेर के जो रिजूलिशन से वो प्रॉपरली प्लैन की होगे उसको नोटबुक की उपर लिखा होगा आपके बेटरूम के वाल की उपर उसको चिपका होगा लेकिन फिर भी आप एक हफते की उपर जीम नहीं जा पाते आप आपके फिजिकल फिटनेस एंड मेंटल फिटनेस के जनुरी की उपर प्रॉपरली फोकॉस नहीं कर पाते क्यूंकि यूर लाइकि इन सेल्फ डिस्सिप्रीन क्यूंकि अगर आपको वो परस्नालिटी बनना है कुछ एचू करना है तो सबसे पहले आपको आप में चें छों अगर देखेंगे कि हम इसे कैसे जचू करेंगे की बाहर बहुत शोर हो रहा है आप नो उपर जाके बात करते हैं जैसे का मैंने आप लोगों को बता है कि हर इंसान के 4 goals होते है वैसे मेरे भी 4 goals ही है Personal, Professional, Financial and Relationship goals लेकिन important चीज यह है कि आपका एक long term goal होता है और उसी long term goal को आप short term goal में divide करते है क्योंकि एकदम से आप 100% बिल्कुल भी achieve नहीं कर सकते आपको over the period of time लगता है वो goal को achieve करने के लिए लेकिन आपको proper plan तो बनाना है आपको short term goal तो decide करने है कि आपको यह साल क्या करना है अगले साल क्या करना है तब जा कि आप उस long term goal को achieve कर सकते सो मेरे भी SI goal है और मैंने भी खुद plan किया कि मैं को क्या करना है अब मैं आपको बता हूँगा कि मैंने यह साल properly plan किसे किया है मुझे क्या चीव करना है और मैं क्या करने हो लो definitely आप notebook and pen लेके ज़रूर बैठना क्योंकि आपको भी इसमें से कुछ important चीज़े ज़रूर मिलेगी so आप note down ज़रूर कर लो कि आपको कैसे आपका साल plan करना चाहिए पिछले साल 2021 में मैं मेरे physical journey में बिल्कुल भी consistent नहीं था मैं 30 days ज़्यादा था उसके बात 15 दिन गया फिर 30 days गया फिर 15 दिन गया तक मैं meditation करता ही हूँ so ये दो चीज़े आपके life में काफी ज़्यादा important होती है आपको daily basis के उपर 45 minutes तक आपको exercise करनी है आपको 30 minutes तक meditation करना ही पड़ेगा physical fitness and mental fitness के साथी साथ आपको अगर healthy lifestyle जी नहीं है तो आपको healthy diet consume करना पड़ेगा आप जो मेंदा खाते हो, शुगर खाते हो अलग-अलग junk food, fast food खाते हो वो consume करना पड़ेगा इस साल आप totally healthy diet के उपर focus करो तभी आप long term में healthy रह पाऊगे कभी बार ऐसा होता है कि हम फुद को procrastinate करना start करते overthinking करते रहते लेकिन इस चीज़ के उपर मेरे पास एक जबरदर solution है मैं अगर खुद को कभी procrastinate करता हो कभी मैं overthinking करने लग जाता हो तब मैं मेरा mobile phone, मेरा headphone और जितने में technology related चीज़े होती है मैं घड़ पे छोड़ जाता हो और मैं नीचे walking के लिए जाता हो मेरे apartment में 20 minutes तक without technology walk करता हो इससे एक अपने thoughts में mental clarity आजाती है आपको आपके answers खुद बोखुद मिलने लग जाते है आप एक deep thinking में चले जाते हो और आपको आपके सही answers मिलने लग जाते है क्योंकि हम दिन भर social media की दुनिया में होते हैं तो सबसे important चीज़ यह है कि आप social media के तुनिया से बाहर आओ क्योंकि आप किसी और के wins को आपके failure के साथ compare कर रहे है तो definitely आप procrastinate करोगे और thinking करोगे so ये चीज़े completely बन करो दो आपका time waste का ना बन करो क्योंकि आप उतने अच्छी तरके से उतने efficiently सोचने पा रहे हो क्योंकि आप सिर्फ scrolling करने में लगे हो और वो भी empty scrolling जिससे आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है so ये चीज़े बन करो walk करो 20 minutes जो आपके mental clarity क्योपर definitely affect करेगा आपको आपके खुद के answers मिलने लग जाएंगे इस साल आप daily basis क्योपर खुद को 20 minutes जोरो देना walk करने के लिए इससे आपके thoughts में mental clarity आजाएंगी और आप efficiently सोच सकते हैं इस साल का मेरा सबसे important personal goal जो है वो है reading a book क्योंकि पिछले साल मेंने 2021 में total 3 books read किये पहली जो थी वो Atomic Habits by James Clear सेकंड जो थी वो Tools of Titan by Timothy Ferris और थर्ड वोन जो थी वो थो Zero to One by Peter Thiel books read करना important क्यों है अगर आपको आपके life में grow करना है आपका perspective आपको change करना है आपको thinking process में clarity लानी है तो आपको book read करना काफी जादा important है क्योंकि जब आप book read करते तब आप किसी और के perspective से देखना स्टार्ट करते दुनिया को और यह काफी जादा important चीज है क्योंकि हर बार आप आपके zone में होते आपको काफी सारी चीज़े पता नहीं होती लेकिन जब आप book read करते तब आप उनके नज़रे से इस दुनिया को देखना स्टार्ट करते तब आपको काफी सारी चीज़े अलग-अलग जो आपको पता भी नहीं है वो आपको सीखने को मिलती है तो यह चीज़े काफी important है तो इसलिए कहते all the leaders are readers क्योंकि leaders होते वो किसी और के mistakes से सीखते और इसलिए वो अपने life में आगे होते काफी जादा तो इस साल का मेरा जोगोल है वो 8 से 10 book read करना पिछले साल मैंने 2021 में काफी अची चीज़ सीखी वो है अपना time से उकरना almost everything को मैंने ना कहा जो मैंना time waste करे और आपको भी ये चीज़ फॉलो करनी चाहिए इस साल 2022 में मैं काफी ज़्यादा time save करूँगा क्योंकि अपने पास एक ही asset है अगर आप 20s में हो तो आपके पास सिर्फ time में job की asset है अगर आप 40s में 50s में जाते हो तब तक आप आपका time save नहीं करते ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपको दिन बर busy रहना है productive रहना है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जब आपका time save करते है तब आप आपका free time निकाल लेते हो जो आप आपके family के साथ spend कर सकते जो आपके personal goal के उपर आप spend कर सकते या फिर आप खुद को दे सकते और इस चीज़ के लिए आपको proper to-do list भराना पड़ेगा जिसमें आप आपके जितने भी दिन बर के task होते है वो divide करेंगे इस segments में जैसे कि priority task, important task and less important task जो priority and important task होते है वो आप पहले perform करेंगे उसे complete करेंगे और बाकिके जो less important है वो आप कभी भी कर सकते आपको आपका time properly divide करना आना चाहिए और उसकी तरह से आपको आपका time save करना आना चाहिए जो आप खुद के लिए आपके family के लिए देशो को time के बारे में सबसे important चीज़ जो मैं खुद भी करता हूँ बाकी साले लोग भी follow करते है वो social media scroll करना उसे केते empty scrolling इससे आप कुछ भी सीखने रहे हो आप सिर्फ empty scrolling करते जा रहे है किसी को like कर रहे है किसी को comment कर रहे है लेकिन इससे कोई भी मतलब benefit नहीं है आपका आपका time ही इसमें waste हो रहा है तो ये चीज़ थोड़ी से बचा लो आपको अगर social media पर time spend ही करना है तो उसका timer लगा लो 10 minutes 20 minutes लेकिन इससे जाथ आप बिल्कुल भी आप spend मत करना है क्योंकि आपका total time waste होने वाला है second goal जो है वो है professional goal और हर एक आदमी का professional goal अलग होता है क्योंकि किसी को job में ही हाईरार्की आसिल करनी है काफी जाधा knowledge में ने gain किया कि actual में startup build कैसे करना है startup build करने के लिए क्या processes है क्या systems है जिससे startup चलता है startup में काम करने का एक बड़िया benefit जो है वो है कि हर एक business segment को आपको closely देखने का मोगा मिलता है आप sales कैसे सलता है marketing कैसे सलता है logistic कैसे सलता है और इसमें एक important चीज़ है कि हर एक आदमी जो होता है वो एक अलग-अलग experience ग्रेन करके आता है और उनके experience के थूँ भी आपको काफी सारी चीज़े सीखने को मिलती है बस यही motive था कि मैं startup में काम करूँ मैं देखो closely की business run कैसे होता है actually क्योंकि जो बड़े-बड़ी MNC companies होती है वहाँ पे जाके directly आपको एक process set होता है आपको वही काम करना पड़ता है लेकिन startup एक ऐसी चीज़े जहाँ पे आपको actual में देखने को मिलता है कि company scratch से कैसे built हुई and उपर कैसे grow होई so उस चीज़ में जो process लगी जो system लगी वह आपको सीखने को मिलती है and वह जादा important है so इस साल का मेरा goal यही है कि मैं अपने startup के लिए idea generate करू उसे validate करू and actual implementation की process में उसे लाना start करू क्योंकि definitely यह मैरा long term vision है long term goal है कि मैं मैरा startup build करू कुथ का so इसलिए मैं इस साल definitely इसक्यू पर act करूँगा and मैं कम सी कम one to two hours daily basis क्यू पर इसक्यू पर spend करने वाला हूं one to two hours Q क्योंकि small actions create big difference यह आपने सुना होगा and यह definitely such है क्योंकि सिर्फ बोलने से definitely कुछ नहीं होगा आप सिर्फ बोलते चले जाओगे अगर आपको कुछ action में hustle करना है तो आपको actions लेना काफी जादा important है You need to be agile for everything what you want in your life So आपको agility से work करना पड़ेगा आपको at least 1-2 गंटा put करना पड़ेगा जो चीज आपको hustle करना है उसमें आपके professional goal में आपको productive लेना काफी जादा important है जैसे कि मैं एक video बना रहा हूँ अभी जो मैं आपके सामने एक video बना रहा हूँ तो इसमें मैं तकरीबन पिछले 1-2 गंटे से fully focused हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मुझे क्या करना है लेकिन अगर आप कोई काम करते हैं तब आप बीच में से ही social media scroll करने लग जाते हैं या फिर आप गपशब करते रहते हैं तो यह चीज़ आपको totally award करनी है अगर आपके कुछ goals है आपको कुछ हासिल करना है या फिर आपको कोई priority task है तो आपको properly timer लगा के काम करना पड़ेगा आपको focus रहना पड़ेगा आपके time के उपर क्योंकि busy and productive में काफी बड़ा difference है अगर आप busy हो तो इसका मतलब यह है कि आप सिर्फ busy हो आप efficiently आपका काम नहीं कर रहें लेकिन अगर आप productive हो तो आपको बताए कि आपको एक घंटे में ये काम complete करना है आपके पास deadline है और आपके पास आपका काम पड़ा है और वो आप focus ली definitely fulfill करेंगे इसे कहते है productivity तो आपको आपके professional life में productive रहना आना चाहिए professional goal achieve करने के लिए मैं आपको एक simple सी term बताऊंगा वो है take more actions and speak less यह काफी ज़दा important है वो जल से जल आपके दिमाग में डाल दो क्योंकि जितने तेजी से आप actions लोगे उतने ही आप ऊपर चले जाओंगे third most important जो goal है वो है financial goal और आप सभी को पता है अगर आपने पास financial stability होगी तो आपन हैपी रहते है अपने को कोई भी tension बिल्कुल भी ने रहता लेकिन यह financial stability हासिल कैसे करे एक बात ने आपको आथा तो financial stability बिल्कुल भी ने आती जब तक आप अपना business start करते है अगर आप एक अच्छे position पे एक अच्छे hierarchy level पे job कर रहे है तब ही आपको financial stability आ सकते है लेकिन अगर किसी की 30,000 salary है तो वो financial stability हासिल कैसे करे इसके लिए आपको properly save, invest and repeat आपको करना पड़ेगा तब जाके आप financial stability हासिल कर सकते है अपकी 30,000 salary है तो इस चीज़ के लिए आपको total तीन bank account लगने वाले है पहला जो होगा वो salary account होगा जिसमें आपकी salary जमा होती है second जो होगा, वो होगा saving account and third जो होगा, वो होगा expense account सो सबसे पहले आपकी जब salary जमा होगी 30,000 रुपीज तो उसमें से आपको 20% मतलब 6,000 रुपेया saving account में transfer कर देने आपके salary account से उसके बाद आपको let's suppose आप expense करते है 10,000 रुपीज पर मन तो आपको वो 10,000 रुपीज आपके expense account में transfer करने आपके salary account से इससे क्या होगा कि आपको जो financial process है वो smooth चलता रहेगा जिससे आपका expense account में वो amount आजाएंगी saving account में आपके पैसे हर मेहना बाजू कुरहेंगे जो आप saving कर सकते है जिससे आप monthly 20% amount आपका save कर सकते है and इससे definitely आपको financial stability जरूर आएगी क्योंकि आपको पता होगा कि आपके पास इतने पैसे हभी तक आपने saving करके रखे अगर आपको आपके saving के ऊपर अच्छा return कमाना है तो आप bank में या फिर FD के आला हुआ आप SIP में invest करना start करो जो की stocks होते हैं जिसमें आप invest कर सकते हैं आपका ये 6,000 रुपीज जो है अगर आप stock में invest करते हैं तो आपको आप अच्छा return भी मिलेगा as compared to FD and saving account वो आप कर सकते हैं क्योंकि 2022 में में वो चीज स्टार्ट करने वाला हूँ अलड़ी में start कर चुका हूँ तो में उसे continually consistent follow करने वाला हूँ अगर आप आपके 20s में हो and आप high return कमाना चाते हैं आपके savings के उपर तो आप trading सीखना चालो कर दो क्योंकि trading एक ऐसी चीज़ है जो आपको अच्छा पैसा कमा किदेगा लेकिन जितना अच्छा पैसा आप कमाऊंगे उतना high risk risk में आता है इसलिए मैं आपको recommend करूँगा कि आपकी जितनी capacity है जितना आप loss सेह सकते हो उतने capital से आप start करना जितना कम हो सोगे उतने capital से आप start करना और उसे सीखना क्योंकि अगर आपको trading आ गया तो long term में आप अच्छे पैसे कमा सकते है क्योंकि मैं खुद trading सीख रहा हूँ और मैं trading करना चाहता हूँ तो काफी सारी चीज़े मैंने सीखी है उसमें और मैं daily basis के उपर practice भी कर रहा हूँ losses भी किये profit भी किया लेकिन उसी से तो आदमी सीखता है fourth and most important जो goal है वो है relationship goal और इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि मैं relationship में हूँ लेकिन आपकी family होते हैं आपके friends होते हैं इन लोगों के साथ आपको time spend करना आना चाहिए एक दिन का कम से कम आप 30 minutes से लेके 1 hour तक आपके family के साथ time ज़रूर spend करना without any interruption और यह काफी ज़्यादा important है इससे आप खुद भी happy रहते और आपके family members को भी happy रखते last में सबसे important चीज़ यह है कि learn new things आपको learning बिल्कुल भी नहीं चोड़नी है आपको consistent basis के उपर learning करते रहना है and सिर्फ learn नहीं करना है आपको वो practical उसका implementation भी करना है apply करनी है चीज़े तब जाकि आप अच्छी तरह से उसे समोझ पाऊगे तब जाकि आप real life में उसका कुछ practical use कर पाऊगे so मैं आपको recommend करूँगा कि अभी अगर देखे तो generation काफी मतलब आगे बढ़ रही है जैसे कि metaverse हो गया nfts हो गई crypto currency हो गई so इन जैसे topic जो है वो आप explore करना start करो क्योंकि future makes में काफी जादा पैसा है and definitely आपको ये नहीं चीज़े भी पता होना तो जरूरी है at least आप learning के उपर focus करो जो लोग आप से मिलते हैं उनसे आप learn करना चालो करो books read करो learning करो application करो उसका and ये application करने के बाद लोगों को सिखाना start करो क्योंकि जितना अच्छा आप लोगों को सिखा पाऊगे उतना अच्छी तरीके से आप खुद adapt कर पाऊगे उतना अच्छी तरीके से आप उसका खुद use कर पाऊगे so learning is most important I hope कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो जरूर पसंद आयोगी and आज आपने कुछ नाया जरूर सिखा होगा अगर आपको कभी भी ऐसा लगे कि आप इस साल में low feel कर रहे है तो फिर से आना and इस वीडियो को check out जरूर करना आपको motivation जरूर मिलेगा अगर आपके friends है जिससे आप वीडियो शेयर करना चाहते है तो definitely उनके साथ भी वीडियो शेयर जरूर करना क्योंकि वो भी इस वीडियो का फायदा उटा सकेंगे जितने भी आपके सपने हैं जितने भी आपके गोल से प्लान से जो आप अच्व करना चाहते हैं 2022 में वो definitely आप अच्व करोंगे यह मेरी दुआ है and once again आप सभी लोगों को happy new year